हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का UPITIinstructor के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। देखिए, प्रीवियस कुछ सेशन में मैंने आपको श्रम कल्याण विधान के बारे में पढ़ाया है, उसके उद्देश्य के बारे में आपको पढ़ाया है, उससे संबंधित उसके टाइप्स भी पढ़ाए हैं और श्रम कल्याण विधान के अंतर्गत आने वाले अधिनियम भी मैंने आपको पढ़ाए हैं। उन अधिनियमों में मैंने आपको दो इम्पोर्टेंट अधिनियम पढ़ाए हैं, कारखाना अधिनियम और साथ ही साथ अप्रेंटिसशिप एक्ट यानी कि प्रशिक्षु अधिनियम। तो आज हम इस सेशन में इन दोनों से और श्रम कल्याण विधान से रिलेटेड कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। लगभग मैं आपके लिए 50 के आसपास क्वेश्चन लेकर आया हूँ। इनमें साथ ही साथ मैं आपको एक्सप्लेनेशन के माध्यम से काफ़ी कुछ चीज़ें और भी एक्स्ट्रा कवर कराऊंगा, जो लगभग आपके employbility skill में आने वाले आपका जो चैप्टर है श्रम कल्याण विधान, इससे रिलेटेड आपके 200 क्वेश्चन कवर अप होंगे। साथ ही साथ आगे जो आपका टॉपिक बचा हुआ है, जैसे कि जो हमारा है कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम और मजदूरी भुगतान अधिनियम तथा कर्मचारी भविष्य निधि एवं कोष अधिनियम तथा यौन उत्पीड़न अधिनियम मैं आपको आगे वीडियो में प्रोवाइड करा दूंगा। तो आज के सेशन को शुरू करने से पहले मैं बताना चाहता हूं कि जो भी स्टूडेंट्स इस चैनल पर जुड़ रहे हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं आप तक वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंच सके। प्लीज़ चैनल को लाइक भी करिए और इन वीडियोस को शेयर भी करिए और अपने जो अभ्यर्थीगण हैं, आपके जो कलीग्स हैं, उन तक ये वीडियोस भी प्रोवाइड कराइए, ताकि जो व्यक्ति ITI instructor की तैयारी कर रहे हैं उन्हें ये सारी वीडियोस और ये सारा कंटेंट है ये फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराया जा सके। तो समय को ज़्यादा बर्बाद न करते हुए हम अपना पहला क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम 1923 किस तारीख से प्रभावी है? तो कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम 1923 1 जुलाई 1924 से प्रभावी है। कर्मचारी मुआवजा अधिनियम 1923 की धारा चार ए किससे संबंधित है? तो देखिए, कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम 1923 की धारा चार ए में देय होने पर भुगतान किया जाने वाला प्रतिकर और चूक के लिए दंड का प्रावधान दिया गया है। यानी कि अगर जो कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम 1923 है तो इसकी धारा चार ए में बताया गया है कि आपका जो भी बकाया है, जो देय है, आपको वो भुगतान करना पड़ेगा और अगर इसमें कोई चूक होती है तो उसके लिए आपको दंड दिया जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्मकार प्रतिकर अधिनियम 1923 की किस धारा में पूर्णतया निशक्तता को परिभाषित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है धारा दो ठा। देखिए, कर्मकार प्रतिकर अधिनियम 1923 की धारा दो ठा में पूर्णतया निशक्तता परिभाषित है। पूर्णतया निशक्तता से ऐसी निशक्तता अभिप्रेत है, चाहे वह अस्थायी प्रकार की हो या स्थायी प्रकार की, जो किसी कर्मकार को ऐसे सब काम के लिए असमर्थ कर देती है जिससे वह उस दुर्घटना के समय जिसके परिणाम स्वरूप ऐसी निशक्तता हुई थी, ऐसा करने में समर्थ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 कब अधिनियमित हुआ? तो देखिए, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 19 अप्रैल 1948 में अधिनियमित किया गया। इसमें कुल आठ अध्याय और सौ धाराएँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम के अधीन फंदे अभिधाय, यहाँ पर करेक्शन है तो आप प्लीज़ यहाँ करेक्ट कर लीजिए, यहाँ फंदे नहीं है, संदेह है। तो क्वेश्चन है, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम के अधीन संदेह अभिदाय की वसूली कैसे की जाएगी? तो देखिए, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 की धारा 45 खा के अनुसार इस अधिनियम के अधीन यदि कोई संदेह की स्थिति है तो संदेह में कोई भी अभिदाय भू राजस्व की बकाया के तौर पर वसूली करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियोजक मजदूरी आदि को कम नहीं करेगा तो इसका उपबंध किस धारा में है? देखिए, इसका क्वेश्चन का मतलब ये है कि कोई भी जो नियोजक है वो किसी पर्टिकुलर वर्कर की मजदूरी को कम नहीं कर सकता। अगर जैसे मान लीजिए उसने पाँच सौ रुपये डिसाइड करे हैं तो वो उसे पाँच सौ रुपये ही देगा, पाँच सौ रुपये की जगह चार सौ रुपये नहीं देगा। अगर वो ऐसा करता है तो वो धारा बहत्तर के तहत अपराधी माना जाएगा, तो वो धारा बहत्तर के तहत ऐसा नहीं कर सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम लागू हुआ था कब? तो देखिए, कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम चार मार्च उन्नीस सौ बावन को लागू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन की कौन सी धारा अन्य ऋणों पर योगदान के भुगतान की प्राथमिकता से संबंधित है? तो देखिए, कर्मचारी भविष्य निधि और वित्त प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन की धारा 11 है, जो कि अन्य ऋणों पर योगदान के भुगतान की प्राथमिकता से संबंधित है। देखिए, धारा 11 का जो संबंध है वो अन्य ऋणों पर योगदान के भुगतान की प्राथमिकता से संबंधित है, यानी कि आपको योगदान से पहले भुगतान करना पड़ेगा। तो धारा 11 में ये बताया गया है। धारा अगर 12 की बात करें तो नियोक्ता द्वारा मजदूरी आदि में कमी नहीं की जाएगी, जो कि हमने प्रीवियस धारा में देखा है कि जो धारा 12 है उसमें नियोक्ता द्वारा मजदूरी में कमी नहीं की जाएगी। लेकिन जो हमने प्रीवियस लाइंस में चर्चा की है तो उसमें हमने धारा बहत्तर की बारे में चर्चा की है। तो देखिए, धारा बहत्तर में जो है वहाँ नियोजक शब्द का यूज़ किया गया है, जबकि धारा ट्वेल्व में नियुक्त शब्द का यूज़ किया गया है। तो अगर मैं इसी क्वेश्चन की बात करूँ तो धारा ग्यारह हमने देखा, हमने धारा बारह देखी। अब हम बात करेंगे धारा चौदह की। तो देखिए, इसमें शास्ति यानी कि दंड के बारे में चर्चा की गई है। धारा ट्वेंटी में केंद्र सरकार के निर्देश देने की शक्तियों के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा अधिनियम यानी कि अप्रेंटिसशिप एक्ट को संसद द्वारा किस वर्ष बनाया गया? तो आप सभी को भली भांति अब तो कंठस्थ भी हो गया होगा कि शिक्षा अधिनियम को भारत गणराज्य के बारहवें वर्ष में संसद द्वारा अधिनियमित किया गया। इस अधिनियम को वर्ष 1961 में बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षु अधिनियम का उद्देश्य क्या है? तो देखिए, शिक्षुओं के प्रशिक्षण का विनियमन करना तथा शिक्षुओं के प्रशिक्षण से संबंधित विषयों को बनाना शिक्षु अधिनियम 1961 का मुख्य उद्देश्य है। विनियमन का मतलब होता है रेगुलेशन। शिक्षु अधिनियम कब से लागू है? तो देखिए, बनना अलग बात है और लागू होना अलग बात है, ये दोनों अलग-अलग ही चीज़ें हैं। तो देखिए, शिक्षु अधिनियम बनाया गया था कब? 1961 में, लेकिन ये लागू कब हुआ? 1 मार्च उन्नीस सौ बासठ को। ये जो अधिनियम है इसका प्रावधान संपूर्ण भारत में लागू हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कारखाना अधिनियम कब बनाया गया? तो कारखाना अधिनियम 1948 में बनाया गया। इस अधिनियम का विस्तार संपूर्ण भारत पर है। इसका उद्देश्य कारखानों में श्रम को विनियमित करने, यानी श्रम की जो रेगुलरिटी है उसको बनाए रखने के लिए विधि का समेकन और संशोधन करना है। कारखाना अधिनियम को देखिए बनाया गया था कब? 1948 में। अब इसे बात आई है लागू करने की, तो कारखाना अधिनियम को कब लागू किया गया? तो कारखाना अधिनियम को 1 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को लागू किया गया। नेक्स्ट है, कारखाना अधिनियम 1948 किस परिस्थिति में लागू नहीं हो सकता? तो देखिए कारखाना अधिनियम की 1948 की एक धारा है जिसका नाम है धारा दो ऑब्लिक फाइव, यानी कि धारा दो के पाँचवें जो लाइन है उसमें दिया गया है कि कारखाना अधिनियम अगर कहीं है तो अगर वहाँ लागू कब नहीं होगा, यदि 10 से कम कर्मचारी अगर वहाँ हैं तो वहाँ ये कारखाना अधिनियम आप नहीं लगा सकते। देखिए ये किन कंडीशन में अभी हमने बात करी है लागू नहीं हो सकता। अब हम मैं आपको थोड़ा ये भी बता देता हूँ कि ये लागू कब हो सकता है। देखिए अगर उस पर्टिकुलर कारखाने में 10 या उससे अधिक काम कर्मकार यानी कि वर्कमैन हैं तो ये वहाँ लागू हो सकता है यथाशर्त कि जब वो वहाँ पावर यानी कि इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई की थ्रू काम कर रहे हों। ये साथ ही साथ 20 या अधिक वर्कमैन होने पर भी लागू हो सकता है अगर वह पावर के बिना भी कार्य कर रहे हों तब। तो ये है लागू होने की शर्तें, और लागू ना होने की कंडीशन में अगर 10 से कम कर्मचारी हैं तो यह लागू नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कारखाना अधिनियम 1948 के अंतर्गत सप्ताह शब्द का अर्थ सात दिनों की अवधि से है, तो वो जो सप्ताह शब्द है तो वो कब से यानी कि किस डेट मतलब किस दिन से कि मध्यरात्रि से प्रारंभ हो जाता है। तो देखिए कारखाना अधिनियम 1948 की धारा है दो चा, इसके अनुसार सप्ताह से तात्पर्य सात दिनों की अवधि से है जो शनिवार की मध्यरात्रि से प्रारंभ हो जाता है। देखिए ये जो दो चा और दो ठा और ये ऐसे जो हैं धाराएँ, मैं किसी दिन एक एक टॉपिक पर लेकर आपको वीडियो प्रोवाइड करा दूँगा। और साथ ही साथ आपको जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट धाराएँ हैं और उनके अंतर्गत जो धाराएँ बटी हुई हैं, मैं उन सभी धाराओं की चर्चा उस वीडियो में करूँगा, जो कि आपके आने वाले एग्ज़ाम के पहले ही मैं आपको प्रोवाइड कराऊँगा। मे बी मैं कोशिश करूँगा कि आपको इसी मंथ में वो जो वीडियोज़ हैं मैं प्रोवाइड करा दूँ, ताकि आप एक महीने आपके पास समय रहे, एक महीने से सवा महीने का आपके पास समय रहे और आप उस ड्यूरेशन में वो सारी की सारी चीज़ें एक अच्छी फॉर्म में जाकर याद करके वहाँ इम्प्लीमेंट कर सकें। तो अभी हाल फ़िलहाल हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। कारखाना अधिनियम 1948 में कुल कितनी धाराएँ एवं अध्याय हैं? तो देखिए, कारखाना अधिनियम 1948 में कुल 120 धाराएँ तथा 11 अध्याय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम 1923 कब से प्रभावी है? तो कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम 1923 1 जुलाई 2024 से प्रभावी है। अब देखिए, यहाँ प्रभावी से मतलब है लागू होना, यानी कि ये बनाया तो गया 1923 में ये, लेकिन ये लागू जो हुआ है वो 1 जुलाई 1924 में लागू हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मजदूरी के अंतर्गत क्या-क्या शामिल होता है? तो देखिए, यात्रा भत्ता, पेंशन, भविष्य निधि, ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं ये सब मजदूरी के अंतर्गत शामिल किए जाते हैं, जो कि कर्मकार प्रतिकर अधिनियम 1923 की धारा दो डा के अंतर्गत आती हैं। कुछ की पॉइंट्स भी हैं, आप उन्हें भी याद करिएगा। देखिए, कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम के तहत क्या-क्या शामिल होते हैं? तो देखिए, कर्मचारी प्रतिक्रिया प्रतिकार अधिनियम के तहत एक नियोक्ता के अधीनस्थ व्यक्तिगत प्रबंधक एजेंट के रूप में कार्य नहीं कर सकता तथा प्रबंध एजेंट में एक नियोक्ता के अधीनस्थ एक व्यक्ति प्रबंधक शामिल होता है। केवल नियोक्ता ही प्रबंधक एजेंट के रूप में काम कर सकता है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। अधिनियम में कानून के लिए पहला सुझाव किस सन में दिया गया था? तो अधिनियम में कानून के लिए पहला सुझाव वर्ष 1925 में दिया गया, जो कि मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 के तहत आता है। आपको ये लाइन याद रखनी है कि मजदूरी संदाय अधिनियम 1936 है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपूर्ण लेन देन की दर माना जाने वाला एक स्केल होता है, तो वो स्केल इस श्रम कल्याण विधान के अंतर्गत क्या है? तो देखिए वो जो स्केल है, सॉरी ये श्रम कल्याण विधान का नहीं, क्वालिटी मैनेजमेंट का क्वेश्चन है, ये गलती से मैंने टाइप कर दिया है। तो देखिए संपूर्ण लेन देन दर माना जाने वाला जो एक स्केल है उसकी जो रीडिंग होती है वो ज़ीरो से वन के बीच में होती है। ये आपको एक, एक बाउंसर दी गई है गलती से, तो प्लीज़ माइंड मत करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न के रोकथाम और निवारण के लिए बनाया गया अधिनियम 2013 की अधिनियम संख्या के अंतर्गत आता है, तो उसकी अधिनियम संख्या क्या है? देखिए कार्यस्थल पर महिलाओं के जो यौन उत्पीड़न होते थे इनकी रोकथाम और निषेध और निवारण के लिए अधिनियम 2013 बनाया गया, तो ये अधिनियम की संख्या 14 के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्मचारी प्रतिकार अधिनियम की किस अनुसूची में व्यावसायिक रोगों की सूची का उल्लेख है? तो कर्मचारी प्रतिकार अधिनियम की अनुसूची एक में व्यावसायिक रोगों की सूची का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्मकार प्रतिकार अधिनियम 1923 की किस धारा में प्रतिकर की राशि निर्धारित करने का प्रावधान दिया गया है? तो देखिए कर्मकार प्रतिकर अधिनियम 1923 की धारा जो चार है उसमें प्रतिकर की राशि निर्धारित करने का जो है प्रावधान दिया गया है। यहाँ पर प्रति घर नहीं है, प्रति कर है, तो प्लीज़ आप उसे करेक्ट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 कब लागू किया गया? तो कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 31 अगस्त 1948 को केंद्र सरकार द्वारा लागू किया गया था। ये अभी बीमा अधिनियम मैंने आपको पढ़ाया नहीं है, लेकिन मैंने इसमें इसके क्वेश्चंस इंक्लूड कर रखे हैं। तो अभी हम इस वीडियो में, इस सेशन में इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे। इसके बाद मैं आपको जो है कल इस वीडियो में, इस अगली वीडियो में, इस सेशन, अगले सेशन में मैं आपको कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 बताऊंगा। तो उसमें आपको ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो रिकॉल हो जाएंगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निगम द्वारा उस तारीख से जिसको अभी अदाय शोध हो जाएगा तो कितनी अवधि के बाद कोई आदेश पारित नहीं किया जाएगा? तो देखिए, निगम द्वारा अभिदाय शोध होने की तिथि से पाँच वर्ष तक कोई आदेश पारित किया जा सकता है। यह धारा पैंतालीस ए के उपबंध में उपबंधित है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है पाँच वर्ष की कोई आदेश पारित नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, कोई भी नियोजक कर्मचारी को उस कालावधि के दौरान उसके पद से नहीं हटा सकता। तो देखिए, अगर वो बीमारी प्रसुविधा के दौरान और साथ ही साथ प्रसूति प्रसुविधा के दौरान उस कर्मचारी को उसके पद से नहीं हटा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन की कौन सी धारा कुछ नियोक्ताओं को भविष्य निधि खातों को बनाए रखने के लिए अधिकृत करने से संबंधित है? तो देखिए, कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन की धारा सोलह ए नियोक्ताओं के भविष्य निधि खातों को बनाए रखने के लिए तथा अधिकृत करने से संबंधित है, जबकि धारा चौदह मैंने आपको ऑलरेडी बताया है दंड से यानी कि शास्ति से संबंधित है, तथा धारा अठारह सद्भावपूर्वक की गई कार्यवाही का संरक्षण से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन की धारा पंद्रह किससे संबंधित है? तो मौजूदा भविष्य निधि से संबंधित है, इसमें विशेष प्रावधान दिए गए हैं। तो कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन की जो धारा पंद्रह है, मौजूदा भविष्य निधि से संबंधित विशेष प्रावधान इसमें बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षु अधिनियम में कुल कितनी धाराएँ और अध्याय हैं? तो शिक्षु अधिनियम में कुल अड़तीस धाराएँ और तीन अध्याय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह व्यक्ति जो शिक्षा संविदा के अंतर्गत अप्रेंटिसशिप कर रहा है उसे क्या कहते हैं? तो देखिए, अगर वह व्यक्ति जो कि शिक्षुता संविदा के अंतर्गत अप्रेंटिसशिप कर रहा है तो उसे हम शिक्षु कहकर पुकारते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना किसके द्वारा की जाती है? तो केंद्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना केंद्र सरकार यानी कि भारत सरकार द्वारा की जाती है। परिषद में एक अध्यक्ष एवं एक उपाध्यक्ष तथा सरकार द्वारा निर्धारित कुछ सदस्य होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कारखाना अधिनियम 1948 में कुल कितनी अनुसूचियाँ हैं? तो कारखाना अधिनियम 1948 में कुल तीन अनुसूचियाँ हैं। पहली अनुसूची ऐसे उद्योगों की सूची जिसमें परिसंकटमय प्रक्रिया अंतर्वलित है। दूसरी अनुसूची संक्रम पर्यावरण में कतिपय रासायनिक पदार्थों अनुज्ञेय स्तर मान है। तीसरी अनुसूची में बताया गया है कि अधिसूचनीय रोगों की यह सूची है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कारखाना अधिनियम 1948 के अंतर्गत बालक से ऐसा व्यक्ति अभिप्रेत है जिसने अपनी आयु का कितना वर्ष पूरा नहीं किया हुआ हो। यानी कि अगर कोई बच्चा जिसे हम बालक कहते हैं तो कारखाना अधिनियम 1948 के अंतर्गत हम बालक किस उम्र के बच्चे को कह सकते हैं? तो हम बालक उस उम्र के बच्चे को कह सकते हैं या पुकार सकते हैं जिसने अभी पंद्रह वर्ष की आयु प्राप्त नहीं की हुई हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कारखाना अधिनियम 1948 के अंतर्गत कुमार से कौन सा व्यक्ति या बालक अभिप्रेत है? तो देखिए, कुमार हम किस व्यक्ति या बच्चे को कह सकते हैं? तो कुमार हम उस व्यक्ति या बच्चे को बोल सकते हैं जो कि अपनी पंद्रह वर्ष की आयु तो पूरा कर चुका है, परंतु अभी अठारह वर्ष की आयु पूरा नहीं कर पाया है, तो ऐसे बच्चे को हम कुमार की संज्ञा दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कारखाना अधिनियम 1948 के अंतर्गत कैलेंडर वर्ष से क्या तात्पर्य है? तो देखिए, कारखाना अधिनियम 1948 की धारा दो खा के अनुसार कैलेंडर वर्ष से किसी वर्ष में जनवरी के प्रथम दिन से आरंभ होने वाली बारह मास की कालावधि से मतलब होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कारखाना अधिनियम 1948 की किस अनुसूची में ऐसे उद्योगों की सूची दी गई है जिसमें परिसंकट में प्रक्रिया अंतर्वलित है? तो देखिए, अनुसूची फर्स्ट मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ऐसे उद्योगों की सूची जिसमें परिसंकटमय प्रक्रिया अंतर्वलित है, जबकि दूसरी अनुसूची में बताया गया है संक्रम पर्यावरण में कतिपय रासायनिक पदार्थों की अनुज्ञेय स्तर मान है। और तीसरी अनुसूची की अगर बात करूँ तो अधिसूचनीय रोगों की सूची है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कामगार मुआवजा अधिनियम 1923, मातृत्व लाभ अधिनियम 1965 और कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948। देखिए, आपके लिए तो यही चीज़ महत्वपूर्ण है कि कामगार मुआवजा अधिनियम 1923, मातृत्व लाभ अधिनियम 1965 और कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948, पहले तो आपको ये याद रखने हैं।
तो ये जो तीनों एक्ट हैं, ये जो तीनों अधिनियम हैं, ये एक साथ एक ही व्यक्ति के ऊपर लागू हो सकते हैं। मातृत्व, सॉरी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विधान के अंतर्गत लाभ प्राप्त करने के लिए किसी अंशदान की आवश्यकता नहीं है? तो देखिए, मातृत्व लाभ अधिनियम 1965 एवं कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम 1923 के अंतर्गत लाभ प्राप्त करने के लिए किसी भी डोनेशंस या किसी भी अंशदान की ज़रूरत नहीं होती है। ये आपको डायरेक्टली बेनिफिट देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कामगार मुआवजा अधिनियम का नाम हाल ही में बदल दिया गया है, तो इसका नाम क्या रखा गया है? देखिए, कामगार मुआवजा अधिनियम 1923 का नाम बदलकर हाल ही में कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम 1923 कर दिया गया है। तो आपको इन दोनों नामों के बीच में कंफ्यूज नहीं होना है। जहां आपका कामगार मुआवजा अधिनियम लिखा जाएगा तो उसका मतलब यही होगा कि यह कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम 1923 ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए आज की सेशन में फ़िलहाल इतने ही क्वेश्चन थे। तो अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है और चीज़ें आपकी समझ में आ रही हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर भी करें, ताकि जो भी कैंडिडेट्स UPITIINSTRUCTOR और साथ ही साथ Jharkhand iti instructor की तैयारी कर रहे हैं उन सभी कैंडिडेट्स तक ये जो वीडियो हैं वो प्रोवाइड हो सकें। यहाँ आपको सारी की सारी जो चीज़ें हैं फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराई जा रही हैं, तो आप किन्हीं महंगे कोर्सों को ख़रीदने से बचें, क्योंकि यहाँ आपको मैक्सिमम चीज़ें मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट, और बाकी जो बची हुई चीज़ें हैं वह वो आप अन्य यूट्यूब चैनल पर जाकर भी उन्हें कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको employbility skill और साथ ही साथ क्वालिटी मैनेजमेंट से रिलेटेड सारी की सारी चीज़ें लगभग इस महीने के लास्ट लास्ट तक कंप्लीट करा दूंगा। तो चैनल के साथ जुड़े रहें और प्लीज़ चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. जय हिंद।